बहुत से बच्चे विद्यालय में, घर पर एवं दोस्तों के साथ अलग-अलग भाषाओं में बातचीत करते हैं। इस वीडियो श्रृंखला का उद्देश्य शिक्षक शिक्षिकाओं को निम्नलिखित पहलुओं को समझने में मदद करना है। अलग-अलग भाषाएँ किसी जगह, लोगों के समूह एवं एक बच्चे को समझने के हमारे तरीके को कैसे आकार देती हैं। औपचारिक एवं रोज़मर्रा के जीवन में बोली जाने वाली विविध भाषाएँ बच्चों के स्वयं को अभिव्यक्त करने के आत्मविश्वास को कैसे आकार देती है। हमारे पढ़ाने का तरीका बच्चों के भाषा कौशल एवं विभिन्न भाषाओं के स्वतःस्फूर्त प्रयोग को कैसे आकार देता है। अगर बच्चे की स्वाभाविक या घर की भाषा स्कूली भाषा से अलग हो तो कैसे पूरे स्कूल को एकजुट होकर काम करना चाहिए। ये वीडियो श्रृंखला स्वयं अध्ययन के लिए है। इस श्रृंखला में चार मॉड्यूल हैं। हर मॉड्यूल में चार इकाइयाँ हैं जो बहुभाषावाद से संबंधित विशिष्ट विषयों पर जानकारी देंगी। बहुभाषी कक्षा की तीसरी इकाई में हम व्यवहारिक स्तर पर बहुभाषावाद और बच्चों द्वारा किए जाने वाले कोड स्विचिंग के कुछ विशेष उदाहरणों के बारे में बात करेंगे। इस मॉड्यूल का अध्ययन करते समय कृपया विचार करें कि बच्चे किस तरह से भाषा का प्रयोग करते हैं और उनके आसपास के वयस्क भाषा के प्रयोग के बारे में क्या सोचते हैं। इसका मतलब है, वयस्कों में किस तरह की भाषा का प्रयोग कब और क्यों करनी चाहिए, इसे लेकर विशिष्ट अपेक्षाएँ रहती हैं। शोध से पता चला है कि भाषाओं की अदला-बदली सोच समझकर और वाक्य में उपयुक्त स्थानों पर किया जाता है, जिसका अर्थ है कि बच्चे में वाक्य विन्यास संबंधी जागरूकता होती है और वह दो भाषाओं के व्याकरण से परिचित है। बहुभाषिकता का प्रयोग बिना सोचे समझे नहीं होता है। इसमें गहरी व्याकरणिक संरचना होती है।
प्रोफेसर पंडा द्वारा भाषा के उपयोग पर किए गए एक समाजशास्त्रीय सर्वेक्षण से मुझे जो गहन समझ मिली है, मैं उन्हें आपके साथ साझा करना चाहता हूँ। यह शोध मध्य प्रदेश के बड़वानी ज़िले में किया गया था। एक ऐसी जगह जहाँ चार भाषाएँ बोली जाती हैं। हिंदी, बरेली, निमाड़ी और बरेली राठवी।
हाँ, मैंने भी इस रिपोर्ट को पढ़ा है। चलिए साथ मिलकर संक्षेप में इस पर चर्चा करते हैं।
पहली गहन समझ यह है कि घरों के अलावा अधिकांश जगहों पर बहुभाषिकता भाषा के उपयोग पर हावी रहती है।
इस शोध में मैंने पढ़ा था कि आदिवासी बच्चों और उनके माता-पिता के लिए उनके घर की भाषा ही उनकी सबसे मजबूत भाषा होती है, लेकिन हिंदी को शिक्षा और भविष्य में आगे बढ़ने की भाषा माना जाता है।
हाँ, एक और बात जो इस सर्वेक्षण से पता चली है, वह यह है कि लगभग 50 प्रतिशत आदिवासी माता पिता शिक्षक और छात्र द्विभाषी हैं। भले ही वे एक ही गाँव में अन्य जनजातियों के साथ रहते हों, मगर वे दो आदिवासी भाषाओं में बात नहीं करते हैं। वे एक आदिवासी भाषा और हिंदी में बोलते हैं। आदिवासी माता पिता की आकांक्षाओं पर हिंदी का प्रभाव देखा जा सकता है।
चौथा निष्कर्ष ये है कि कुछ माता-पिता सिर्फ एक भाषी स्कूल ही चाहते हैं, जबकि दूसरे माता-पिता अपने बच्चों के लिए द्विभाषी शिक्षा चाहते हैं। इसमें दिलचस्प बात यह है कि कम पढ़े लिखे माता-पिता ये नहीं चाहते कि स्कूली समय घर की भाषाओं पर बर्बाद किया जाए। आदिवासी माता-पिता जिन्होंने औपचारिक शिक्षा प्राप्त नहीं की है, वे स्कूल की भाषा को हिंदी में दक्षता के साथ जोड़ते हैं।
हाँ, और आखिरी गहन समझ यह है कि ऐसे आदिवासी माता पिता जिन्होंने कोई औपचारिक शिक्षा प्राप्त नहीं की है, वे स्कूल की शिक्षा को हिंदी दक्षता के साथ जोड़ते हैं। सर्वेक्षण में एक और बात जो मुझे दिलचस्प लगी। हालाँकि कुछ माता पिता कक्षा में शिक्षकों के कोड मिश्रण या बहुभाषिकता के प्रयोग के विचार को सही नहीं मानते हैं 50 प्रतिशत शिक्षक और छात्र इसका समर्थन करते हैं। इसलिए ऐसा लगता है कि कुछ माता पिता को यह भ्रम है कि कोड स्विचिंग भाषा के उपयोग का एक निचला रूप है।
यह समझाने के लिए माता पिता के साथ बैठकर बात करना महत्वपूर्ण होगा कि भाषाओं को मिलाकर उपयोग करने के कई लाभ हैं।
माता पिता और शिक्षक भाषा के प्रयोग के बारे में क्या कहते हैं, इसे ध्यान से सुनकर हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। मेरे पिछले स्कूल में मैंने देखा था कि बच्चे हर भाषा की ध्वनि, उसके व्याकरण और नियमों का पालन करते हैं, तब भी जब वे एक भाषा का प्रयोग करते करते दूसरी भाषा बोलने लगते हैं।
Why don't you come to my house tomorrow morning? मैं सोच रहा था कि परीक्षा की तैयारी साथ करेंगे।
हाँ, भाषाओं के नियमों का तब भी पालन किया जाता है जब एक वाक्य में अलग अलग भाषाओं के कोड का मिश्रण किया जाता है।
गुड आइडिया साढ़े नौ तक I will be at your house ठीक है?
भाषाओं का मिलजुलाकर उपयोग करने वाले बच्चे भाषाओं के प्रयोग में दक्ष होते हैं।
ಇದು ನನ್ನ ಅಜ್ಜ.
मेरे प्यारे भैया, हमारे साथ खेलो ना। कल माँ ने मुझे मंगाने की स्टोरी सुनाई। हमारे मोहल्ले में एक न्यू भैया has come who tells very interesting stories.
इस मॉड्यूल में हमने समझने की कोशिश की कि बच्चे किस तरह से भाषा का प्रयोग करते हैं और उनके आसपास के वयस्क भाषा के प्रयोग के बारे में क्या सोचते हैं। वयस्कों में किस तरह की भाषा का प्रयोग कब और क्यों करनी चाहिए, इसे लेकर विशिष्ट अपेक्षाएँ रहती हैं। शोध से पता चला है कि भाषाओं की अदला-बदली सोच समझकर और वाक्य में उपयुक्त स्थानों पर किया जाता है, जिसका अर्थ है कि बच्चे में वाक्य विन्यास संबंधी जागरूकता होती है और वह दो भाषाओं के व्याकरण से परिचित है। बहुभाषिकता का प्रयोग बिना सोचे समझे नहीं होता है। इसमें गहरी व्याकरणिक संरचना होती है।